तो दोस्तों तब्बू, Karina Kapoor Khan, कृति सेनन, दिलजीत दोसांझ और Kapil Sharma starrer film Crew को रिलीज हुए आज पूरे पाँच दिन हो चुके हैं और इस पाँच दिन का ऑफिशियल Box Office Collection इस फिल्म के प्रोड्यूसर अनिल कपूर सर की तरफ से आ चुका है, जिसको हम इस वीडियो में बताने वाले हैं। इससे पहले मेरी छोटी सी वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मैं इसी तरह का अपडेट हमेशा आप सभी लोगों के लिए लाता रहूं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको बता दें कि इस फिल्म के मेकर्स ने इस फिल्म का बजट को भी ऑफिशियल कर दिया है, जो कि है 40 करोड़ रुपया। तो दोस्तों क्रू फिल्म का बजट 40 करोड़ रुपया है और इस फिल्म का लेंथ एक घंटा 18 मिनट है और इस फिल्म को आईएमडीबी पे 8 का रेटिंग मिला है और इस फिल्म को पूरे इंडिया भर में सात हजार छह सौ उनचास शोज के साथ रिलीज किया गया है और इस फिल्म का सिर्फ एडवांस बुकिंग से ही एक लाख चार हजार नौ सौ पचहत्तर टिकट बिक चुके थे और इस फिल्म ने सिर्फ एडवांस बुकिंग से ही दो करोड़ अंठावन लाख रुपए की कमाई कर ली थी। और वही बात करें इस फिल्म की Box Office Collection के बारे में, तो दोस्तों आपको बता दें कि इस फिल्म ने अपने पहले दिन बॉक्स ऑफिस पे सिर्फ इंडिया से 9 करोड़ 25 लाख रुपए की कमाई की, तो वही दुनिया भर से 20 करोड़ 7 लाख रुपए की। तो वही दूसरे दिन बॉक्स ऑफिस पे सिर्फ इंडिया से 9 करोड़ 75 लाख रुपए की कमाई की, तो वही दुनिया भर से 21 करोड़ 6 लाख रुपए की। तो वही दोस्तों इस फिल्म ने अपने तीसरे दिन बॉक्स ऑफिस पे सिर्फ इंडिया से 10 करोड़ 50 लाख रुपए की कमाई की, तो वही दुनिया भर से 21 करोड़ 40 लाख रुपए की। पर दोस्तों इस फिल्म की चौथे दिन की Box Office Collection में बहुत ही ज़्यादा गिरावट देखने को मिली और इसलिए ये फिल्म अपने चौथे दिन बॉक्स ऑफिस पे सिर्फ इंडिया से 5 करोड़ 20 लाख रुपए की कमाई की है। और इस तरह से इस फिल्म ने चार दिन में बॉक्स ऑफिस पे सिर्फ इंडिया से 34 करोड़ 70 लाख रुपए की कमाई कर ली है, तो वही पूरे दुनिया भर से 70 करोड़ 73 लाख रुपए की, जिसके बारे में इस फिल्म के प्रोड्यूसर अनिल कपूर सर ने एक पोस्टर शेयर करके दर्शकों को बताया, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। और दोस्तों ये फिल्म आज अपने पांचवें दिन दुनिया भर से 10 करोड़ रुपए की कमाई कर रही है। तो इस तरह से इस फिल्म का पाँच दिन का टोटल Box Office Collection 80 करोड़ 73 लाख रुपया हो जाएगा और इस फिल्म का बजट 40 करोड़ रुपया है। तो इसलिए दोस्तों इस फिल्म को बॉक्स ऑफिस पे अभी से ही हिट माना जा रहा है और इस फिल्म को दर्शक भी बहुत ही ज़्यादा पसंद कर रहे हैं क्योंकि ये एक साफ सुथरी कॉमेडी फिल्म है। तो दोस्तों अगर आपने इस फिल्म को देखा है तो आपको ये फिल्म कैसा लगा कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा और ऐसा ही अपडेट पाने के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।